कोरोना की इस महामारी में आज हमारे समाज का हर परिबार हर बेक्ति किसी ने किसी तरह से सैक्लोजिकली परभावित है कुछ फैमिली पोजिटिवली परभावित है क्योंकि वे आज सब एक साथ रह रहे हैं एक साथ खाना पीना खा रहे हैं एक गुसरे को अत्यादिक समय दे रहे हैं लेकिन वे शे फैमिली जिन में पहले से कतूता है जिसमें आपस में पहले से थोड़ा बहुत द्रेश है वेशे फैमिली में कोरोना की इस महामारी की चलते इस लोग डाउन की चलते निगेटिव साथलोजी डेवलप कर रही है जैसे आपस में stress बढ़ रही है, anxiety बढ़ रही है, लोग depression में जा रहे हैं, लोगों की कभी-कभी नीद नहीं आती है और कभी-कभी इतनी depression में हो जाते हैं, इतने irritation में आ जाते हैं, कि वे सुसाई तक करने की भावना उनके मन में आने लगती है इस महामारी में हमारे बच्चे बुजूर्ग सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं, अगर बच्चे की बात करें, तो उनकी out game पूरी तरह बंध हो गई है यानि physical activity बिल्कुल ही बंध हो गई है, इस्कूल भी नहीं जा पा रहे हैं, जिसके कारण से उनके physical activity बिल्कुल ही नहीं हो पा रही है, वो घर में कैद हो गए हैं और इस तरह से वो फिजिकल और मेंटल ग्रोथ नहीं कर पा रहे हैं, उनकी पढ़ाई भी अच्छी नहीं हो पा रही है, खेल धूप भी नहीं पा रहे हैं, आउट साइट में बाहर के खेलों से वो बंध गए हैं, नहीं जा पा रहे हैं और इस कारण से वो घर में ही कैद महसूस कर रहे हैं, इरिटेट हो जा रहे हैं, वो यत्यधिक समय मोबाईल में, टीवी में, कम्पीटर में बिता पा रहे हैं, लेकिन इतनी उनके पास समय है, जो उसे इसमें भी समय कम्पीट नहीं कर पा रहे हैं, और वो इरिटेट हो ज प्रशिशक ये हमारी गौर्वर्मेंट की गाइड लाइन है, 60 एर्स के बार के बुजुर्गों को इस लोग डाउन में, इस महा मारी में घर से बाहर नहीं निकलना है। इसका असर हमारे बुजुर्गों पर अत्यधीक पड़ा हुआ है। उए घर से तो निकल नहीं पा रहे हैं और घर में कैद महसूस कर रहे हैं। जहां तक के उनके बाहर की निकलनी की सवाल है, तो बुजुर्गों में कुछ बीमारियां हर बुजुर्गों में होती है। और विश्य बिमारियों में डॉक्टर उसे सलाह देती है कि आप बाहर जरूर निकले, मौर्णिंग वाव जरूर करें, लोगों के बीच बेठें, गब करें, बिजी रहें, लेकिन ये सब चीजे आज इस लोकडाउन में, इस महामारी में, करोना के इस महामारी में नहीं हो प देश्य बिच्छटी पर रहे हैं और इसका प्रवाव उनकी साक्टॉजी पर नियटी पर रहा है, वो निकेटी